जराती कड़ी बनाने के लिए हमें चाहिए आधा कप बेशन, आधा कप तही, आधा कप बारेक कटे प्यास, धन्या की पत्या, दो बारेक कटी हरी मिर्च, एक चम्मच जीरा, नमक स्वादानुसार, चोधाई चम्मच हीन, डेड़ चम्मच शक्कर, तीन से चार चम्मच रेगुलर कुकिंग ओयल कुजराती कड़ी बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में आधा कप बेशन, आधा कप तही और थोड़ा सा पानी डाल कर अच्छे से फेट ले अब एक कड़ाई में लगबग 3 से 4 चम्मच तेल गरम करें, जब तेल गरम हो जाए तो इसमें एक चम्मच जीरा, दोबारी कटी, हरी मिर्च और आधा कप प्यास डाल कर भून लें जब प्यास हलके से भून जाए तो इसमें चौधाई चम्मच हीन डाल कर भूनें अब बेशन और दही के तयार मिश्रण को कड़ाई में बाकी इंग्रेडियन्स के साथ मिलाएं आवश्यक्त अनुसार थोड़ा सा पानी मिलाएं उपर से लगफ़क डेड़ चम्मत शक्कर और स्वाता अनुसार नमक डाल कर अच्छे से चलाएं अब इस कड़ी को अठ्छे से उबाल आने तक पकने दें देखें इसके चटपटे और खटे मीठे टेस्ट के लोग किस तरह फैन बन जाते हैं मतर पनीर बनाने के लिए हमें चाहिए मतर पनीर बनाने के लिए सबसे पहले एक कड़ाई में ओयल को गरम करें फिर इसमें पनीर को फ्राइ कर लें अब थोड़ा जीरा हरी मिर्च अद्रक और लहसुन डाल कर भूल ले प्यास और टमाटर भी डाल कर पकाएं फिर इसमें लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धन्या पाउडर, गरम मसाला पाउडर, टमैटो फ्यूरी और पानी डाल कर मिला दे अब इसमें मतर, गाजर, नमक, फ्रेश क्रीम और पनीर डाल कर पकाएं फिर इसमें काजू मिक्स कर दें और धन्या पत्ती के साथ गानिश करके गर्मा गरम सर्फ करें हांडवा बनाने के लिए हमें चाहिए हांडवा बनाने के लिए सबसे पहले एक ब्लेंडर में राइस को पीस दें और फिर एक बोल में निकाल ले अब उड़त दाल, तूर दाल और मूम दाल को साथ में ब्लेंडर में डाल कर पीस दें फिर पिसी हुई दाल को राइस के साथ मिक्स करके उसमें हल्डी पाउडर और मिर्ची पाउडर मिक्स करें अब किसा हुआ कैबिच, कैरेट्स, लौकी यानि दूधी, कर्ट, जिंजर, गालिक पेस्ट और ग्रीन चिलीज डाल कर मिला दें फिर तड़के के लिए एक पैन में ओल को गरम करके उसमें मेथी सीट्स, करी लीफ्स और हिंग डालें फिर राइस एंड डाल के मिक्सर में तड़का मिला दें अब इस मिक्सर में बेकिंग सोडा और थोड़ा लेमन स्कुईज कर दें अब एक दूसरे पैन में ओल को गरम करें और उसमें थोड़े सेसमी सीट्स डाल कर रोस्ट होने दें फिर हान्वा के मिक्षर को पैन में डाल कर धीमी आज़ पर पकने दें और फिर एक लिट से ढखतें एक पर हान्वा रेडी हो जाए तो उसे छोटे छोटे पीसे में कट करके कट के साथ सर्फ करें यकिन मानिए आपका हेल्दी, टेस्टी और नूट्रीशन से भारा हान्वा सबका दिल जीत लेगा